आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी परवल के भरवे की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। तो यहाँ पे परवल भरवा बनाने के लिए मैंने आधा किलो परवल लिए हैं। परवल को अच्छे से धो लिया है और अब परवल को छीलेंगे। तो यहाँ पे आप कोई भी पीलर ले लें या नाइफ ले लें और इस तरीके से जो ऊपर की पतली लेयर होती है उसे हटाना है, बहुत ज़्यादा परवल को नहीं छीलना है। और अगर आपको पीलर से छीलते ना बने तो आप नाइफ ले लें और नाइफ से इस तरीके से आपको परवल की ऊपर की जो एक पतली सी लेयर होती है ना, उसे केवल हटाना है। तो बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। तो यहाँ पे इसी तरीके से मैंने सारे परवल छील करके तैयार कर लिए हैं और कुछ छोटे परवल थे उन्हें मैंने हटा दिया है। तो अब परवल को कट करेंगे। तो आगे पीछे का हल्का सा भाग मैंने कट कर दिया है और परवल को इस तरीके से बीच से चीरा लगाना है और इसके अंदर का जो पल्प है ना, उसे नाइफ की हेल्प से इस तरीके से निकाल लेंगे और निकाल करके एक कटोरी में रखते जाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं पल्प को एक कटोरी में निकाल करके रख रही हूँ, इसे फेंकना नहीं है। और इसी तरीके से आपको सारे परवल तैयार करने हैं भरवे के लिए। इसी तरीके से पल्प निकाल करके कटोरी में रखना है। तो यहाँ पे मैंने सारे परवल तैयार कर लिए हैं और ये जो पल्प निकला है परवल का, उसे डाल रही हूँ मैं ग्राइंडिंग जार में। इसी के साथ में इसमें डाल रही हूँ दो से तीन ताजी लाल या हरी जो भी मिर्च हो आपके पास वो डाल लें। सात से आठ कलियां लहसुन की डाली मैंने और बिना पानी डाले इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से ग्राइंड करके पीस के तैयार कर लिया है। अब कढ़ाई में डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे। यहाँ पे मैं सरसों का तेल ले रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। साथ में इसमें डालेंगे तीन प्याज। तो प्याज को मैंने बिल्कुल फाइनली चॉप्ड करके, मतलब बिल्कुल बारीक काट करके चॉपर में लिया है। आप चाहे तो इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं, लेकिन आपको प्याज का पेस्ट यहाँ पे नहीं लेना है। अब प्याज को भूनेंगे और इसी के साथ में इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम हींग। और हींग के साथ में प्याज को अभी अच्छे से भूनेंगे। जब तक भूनेंगे जब तक प्याज का कच्चापन ना हट जाए। प्याज का कलर नहीं चेंज करना है, लेकिन प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे लगभग दो मिनट तक। और इसमें अब डालेंगे पिसा हुआ पेस्ट। तो इसे पूरा डाल लेंगे और इसे भी अच्छे से भूनेंगे। और अभी तब तक दोनों चीज़ों को भूनेंगे जब तक इनका पानी जो है वो अच्छे से सूख ना जाए। तो बस फ्लेम को मैंने मीडियम हाई में किया हुआ है और लगातार चलाते हुए इस तरीके से भून लेना है। और अब इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो यहाँ पे आधा चम्मच मैंने डाला जीरा पाउडर, तीन से चार चम्मच यहाँ पे डालेंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सौंफ का पाउडर। सौंफ के पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो ज़रूर डालिएगा। और इसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर इसमें ज़रूर डालना है, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अच्छे से मसालों को मिक्स करते हुए एक मिनट तक आपको मीडियम फ्लेम में भूनना है। बहुत ज़्यादा मसालों को नहीं भूनना है, बस एक मिनट तक भूनेंगे। तो यहाँ पे मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं। फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है और इन्हें ठंडा कर लेंगे। जब मसाले ठंडे हो जाएंगे तो बस जो छिले हुए परवल हैं जिन्हें हमने चीरा लगा करके तैयार किया था, तो बस ये जो मसाला तैयार किया है इसे अब परवल में भरते जाएंगे। इस तरीके से अच्छे से दबा दबा करके मसाले को परवल में भरना है। तो इस तरीके से फिंगर की हेल्प से मसाले को अंदर दबाते जाएं और बस इसी तरीके से आपको परवल को मसाले से भर करके तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने एक परवल में मसाला भर लिया है और इसी तरीके से बाकी के परवल भी मसाला भर करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे सारे परवल में मैंने मसाला भर करके तैयार कर लिया है और अब इन्हें फ्राई करेंगे, पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने सरसों के तेल को गरम कर लिया है, सात से आठ बड़े चम्मच सरसों के तेल को लिया है और फ्लेम को मीडियम में कर देंगे और सारे परवल इस तरीके से तेल में डाल देंगे। और अब परवल को अच्छे से पकाएंगे। तो ढक्कन ढक के इसे पकाएंगे। तो बस अब ढक्कन ढक देंगे। यहाँ पे मैंने सारे परवल रख दिए हैं तेल में और फ्लेम मैंने मीडियम रखी है। दो मिनट बाद इसे फिर से खोल करके देखेंगे और परवल को इस तरीके से अलटते पलटते हुए आपको तब तक पकाना है जब तक कि परवल अच्छे से पक ना जाए। और अब फिर से ढक्कन ढक देंगे तो इसी तरीके से अलटते पलटते हुए परवल को यहाँ पे पका लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए परवल काफ़ी सिंक भी दिख रहे हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो यहाँ पे परवल बहुत अच्छे से पक चुके हैं। अगर आपको इन्हें चेक करना है कि परवल अच्छे से पके हैं कि नहीं, तो आप कोई भी नाइफ ले लें और नाइफ को हल्का सा इस तरीके से परवल में डाल करके देखें। तो ये देखिए परवल बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, ईजिली नाइफ परवल में जा रहा है। इसमें थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे टू पिंच ऑफ नमक का और साथ में दो चुटकी दो पिंच ही इसमें डालेंगे चाट मसाला और बिल्कुल थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देंगे परवल में ऊपर, क्योंकि परवल में ऊपर हल्का सा फीकापन होता है। तो लास्ट में इस तरीके से ये मसाले डालने हैं। बस मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और यहाँ पे परवल भरवा बन करके बिल्कुल तैयार हो गए हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप amazing kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। Thank you.